पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु। कल हम लोगों ने पाप के विषय में मनन चिंतन किया। पाप क्या है और दो प्रकार के जो पाप, लघु पाप और आत्ममारु पाप, इस विषय में हम लोगों ने मनन चिंतन किया। आज हम लोग ये मनन चिंतन करेंगे, एक मनुष्य क्यों पाप करते हैं, बार बार क्यों पाप में गिरते हैं। ईश्वर ने हमें पवित्रता में सृष्टि किया है, ईश्वर के सदृश में सृष्टि किया है, फिर भी मनुष्य बार बार पाप क्यों करता है, उसका कारण क्या है? यदि हम उस कारण को समझ लेगा, पाप से दूर रहने के लिए, पाप ना करने के लिए हमें कृपा मिलेगा। यदि हम पवित्र बाइबल के अनुसार पढ़ेंगे, थेसलोनिकियों का पहला पत्र अध्याय पांच वाक्य तेईस में लिखा है, ईश्वर हमारे मन, हृदय, शरीर, आत्मा की पवित्रता चाहते हैं। हमारा मन की पवित्रता चाहिए, हमारी आत्मा हृदय की पवित्रता चाहिए और हमारे शरीर की पवित्रता चाहिए। तो पूर्ण रूप से मनुष्य पवित्र बने रहे, ये ईश्वर चाहता है। लेकिन मनुष्य अपवित्रता की ओर कैसे गए? यदि हम आदिम माता पिता के विषय में मनन चिंतन करेंगे, ईश्वर ने अपने प्रतिरूप में जन्म विशुद्धि के साथ उनकी सृष्टि की थी और मनुष्य को स्वतंत्रता दिया। उसके सामने बुरे चीज भी है, अच्छी चीज भी है। ईश्वर ने मनुष्य को सृष्टि किया और उन्हें स्वतंत्र बनाया। भले बुरे ज्ञान के वृक्ष का फल ना खाने का एक आदेश दिया, लेकिन वो स्वतंत्र था। ईश्वर ने जो स्वतंत्रता दिया मनुष्य को, मनुष्य ने उस स्वतंत्रता का गलत फायदा उठाया। इस कारण मनुष्य पाप में गिर गया। उत्पत्ति ग्रंथ उसके अध्याय तीन वाक्य बीस के अंदर हम लोग पढ़ते हैं, आदम और हेवा का जो पाप मनुष्य में, सारे संसार में वो पाप आ गया है। क्या कारण है? तीन बीस में लिखा है, पुरुष ने अपनी पत्नी का नाम हेवा रखा क्योंकि वह सभी मानव प्राणियों की माता है। हम हेवा के संतान होने के कारण उन्होंने जो जन्म विशुद्धि को पाप के द्वारा नष्ट किया, जिसे हम आदि पाप कहते हैं, हर एक मनुष्य इसके बाद पाप में, आदि पाप में जन्म लेते हैं। और आगे आ, उत्पत्ति ग्रंथ उसके अध्याय आठ के अंदर ईश्वर क्या कहते हैं? Genesis chapter eight verse twenty. जब जल प्रलय के बाद नूह पोत से बाहर आए, प्रभु के लिए एक वेदी बनाए और बलि अर्पित किया, उसका सुगंध पा करके ईश्वर क्या कहते हैं? वाक्य इक्कीस, उस बलि का सुगंध पाकर ईश्वर ने यह निर्णय किया, मैं मनुष्य के कारण कभी पृथ्वी को अभिशाप नहीं दूँगा, क्योंकि बचपन से मनुष्य की प्रवृत्ति बुराई की ओर होती है। बचपन से ही मनुष्य की प्रवृत्ति बुराई की ओर होते हैं, उसका मन बुराई की ओर जाता है। ये ईश्वर जान रहा है, क्योंकि मनुष्य जन्म विशुद्धि को नष्ट किया इस कारण, और वो जो स्वतंत्रता ईश्वर ने मनुष्य को दिया उसका जो दुरुपयोग जो किया, इस कारण मनुष्य का झुकाव पाप की ओर हुआ। इसका यह मतलब नहीं है हम लोग पाप करते रहें। संत पौलुस इस विषय में कहते हैं, रोमियो का पत्र अध्याय सात, Romans chapter seven verse fifteen, मैं अपना ही आचरण नहीं समझता हूँ, क्योंकि मैं जो करना चाहता हूँ वही नहीं, बल्कि जो नहीं करना चाहता वही मैं करता हूँ, जिसे मैं घृणा करता हूँ वही कर डालता हूँ। और आगे आ, वाक्य सत्रह में संत पौलुस कहते हैं, किंतु मैं करता नहीं क्योंकि करता है मुझ में निवास करने वाला पाप। मैं वो जो पाप करने वाला करता मैं नहीं हूं, बल्कि करता है मुझ में निवास करने वाला पाप। यहां पर संत पौलुस कहते हैं, मनुष्य में एक पाप निवास करता है, वो पाप उसे बार बार पाप की ओर लेकर के जाता है। वही चीज आगे भी आ, संत पौलुस कहते हैं, आ, जो मैं करना चाहता हूं वही नहीं कर पाता है, लेकिन जो नहीं करना चाहते हैं वही बार बार करता हूं। आ, इसलिए वो करने वाला व्यक्ति मैं नहीं हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं भलाई करूं, जो भलाई में जो करना चाहता हूं वो नहीं कर पा रहा है, और जो बुराई नहीं करना चाहता है वो बुराई को मैं बार बार कर रहा हूं। इसलिए संत पौलुस कहते हैं, वो करता करने वाला व्यक्ति मैं नहीं, मेरे अंदर ऐसा एक पाप है, पाप की ओर वो जो झुकाव है वो मुझे पाप में बार बार गिरते हैं। और संत पौलुस स्वयं हम लोगों को इसके लिए वार्निंग भी देते हैं। हाँ, रोमियो का पत्र अध्याय छह में वाक्य तेरह में, रोमन चैप्टर सिक्स थर्टीन के अंदर संत पौलुस कहते हैं, पाप से बचने का उपाय भी बता कर दे रहा है। आप अपने अंगों को अधर्म के साधन बनने के लिए पाप को अर्पित नहीं करें। आप अपने शरीर के अंगों को अधर्म के लिए, पाप के लिए अर्पित नहीं करना। ये शरीर ईश्वर का मंदिर है, इसे पाप के लिए मत अर्पित करो, ये कहते हैं। आप अपने को मृतकों में से पुनर्जीवित समझकर ईश्वर के प्रति अर्पित करें और अपने अंकों को धार्मिकता के साधन बनने के लिए ईश्वर को सौंप दे। हमें अपने शरीर को धार्मिकता के लिए, अच्छाई के लिए समर्पित करना है। वो अच्छे कार्य, भले कार्य, आत्मिक कार्य करने के लिए हमारे शरीर को और शरीर के अंग अंग को हमें ईश्वर को अर्पित करना जरूरी है। संत पौलुस स्वयं कुरिन्थियों का पहला पत्र अध्याय नौ वाक्य सत्ताईस में कहते हैं, ऐसा कहीं ना हो प्रवचन देते देते कहीं मैं ही पाप में गिर बैठे, इसलिए मैं अपने शरीर के अंगों को अपने वश में रखता हूं।
अपने शरीर के अंग हमें अपने वश में रखना है, हमारे शरीर की इच्छाओं को हमारे वश में रखना है। जब तक हम अपने शरीर को अपने अधिकार में, अपने वश में नहीं रखेगा, ये शरीर हमें पाप की ओर खींच करके लेके जाता है। शरीर पाप की ओर झुकाव करने वाला जो एक शरीर है, उस शरीर को अपने वश में रखना बहुत ही जरूरी है। कैसे है आगे हम लोग मनन चिंतन करेंगे, लेकिन एक और वाक्य इस शरीर और आत्मा के विषय में उठाना जरूरी है। वो गलातियों को लिखते हुए संत पौलुस कहते हैं, गलातियों का पत्र अध्याय पांच, गलातियंस चैप्टर फाइव, उसके वाक्य चौदह से हम लोग पढ़ते हैं। मैं कहना चाहता हूं आप लोग आत्मा की प्रेरणा के अनुसार चलेंगी तो शरीर की वासनाओं को तृप्ति नहीं करेगा। शरीर तो आत्मा के विरुद्ध इच्छा करता है और आत्मा शरीर के विरुद्ध, ये दोनों एक दूसरे के विरोधी है। एक मनुष्य में उसका शरीर है, उसकी आत्मा है, उसका मन है। शरीर, मन, आत्मा की विशुद्धि इसीलिए कहते हैं। ये तीनों पार्ट को हमें पवित्र रखने की जरूरत है। और शरीर और आत्मा के विषय में यहां लिखा है, ये आत्मा अच्छे चीजों को, अच्छाइयों को, पवित्रता को चाहते हैं, लेकिन ये जो शरीर है वासना को चाहता है। सांसारिक की ओर, पाप की ओर ये शरीर हमें लेकर जाता है। तो संत पौलुस यहां कहते हैं, आपको आत्मा जो प्रेरणा देता है उसके अनुसार आपको चलना है। शरीर जो प्रेरणा दे रहा है उसके अनुसार नहीं चलना है, क्योंकि आत्मा के विरोधी है शरीर, शरीर के विरोधी है आत्मा। यदि आप आत्मा के अनुसार चलोगे, रोमियो का पत्र अध्याय आठ वाक्य तेरह में हम लोग ये पढ़ते हैं, यदि आप शरीर की इच्छा के अनुसार चलोगे तो आप अवश्य मर जाओगे। वाक्य चौदह में लिखा है, यदि आप आत्मा की इच्छा के अनुसार शरीर को अर्पित करना है तो आप अवश्य जीवित रहेगा। तो हमें शरीर के अनुसार जीना है, आत्मा के अनुसार जीना है, इसको हमें परख करके देखना है। जो व्यक्ति शरीर के अनुसार शरीर की इच्छाओं को पूर्ति करते हुए जीवन जीता है, वो पाप में बार बार गिरता है।
इसलिए शरीर को, जैसे संत पौलुस ने कहा, मैं अपने शरीर की इच्छाओं को अपने वश में रखता हूं। अय्यूब का ग्रंथ जोब चैप्टर 31, अय्यूब का ग्रंथ अध्याय 31 वाक्य 1 में लिखा है, अय्यूब ने कहा, मैंने मेरे आंखों के साथ समझौता किया कि मैं किसी कुंवारी के ऊपर नजर नहीं डालूंगा। एक समझौता अय्यूब ने किया, मेरे आंखों के द्वारा मैं किसी कुंवारी के ऊपर नजर नहीं डालूंगा जिससे मैं पाप कर बैठूं। पाप करने वाला जो अवसर है उसे हमें दूर रहना है। प्रवक्ता ग्रंथ उसके अध्याय 21 वाक्य 2 और 3 के अंदर लिखा हुआ है, सांप के सामने की तरह पाप से तुम दूर भागो, यदि तुम पास आओगे वो तुम्हें डसेगा। उसका दांत सिंह की दांत के समान है, वो तुम्हारी आत्मा को नष्ट करेगा। देखो, शरीर आपको पाप की ओर लेकर के जाएगा। उस पाप के जो अवसर है, जहां जाने से आप पाप में गिर सकता है, जिस व्यक्ति के पास जाने से आप पाप में गिर सकता है, जिस व्यक्ति से आप मोबाइल में, आ, फ्रेंडशिप जोड़ता है वो आपको पाप में गिरा सकता है। ऐसे अवसरों से आपको दूर रहना है, ऐसे दोस्ती से आपको दूर रहना है, ऐसे समय से, ऐसे जगहों से आपको दूर भागना है, ताकि आप उस पाप में ना गिरे। यदि आप उसके पास रहेगा वो आपको काटेगा। प्रवक्ता ग्रंथ के अंदर ही एक सवाल पूछते हैं, जो सांप के साथ जो रहता है, जो सपेरा, यदि उसको सांप काटता है कौन उसके ऊपर रोएगा? क्योंकि वो सांप के साथ खेल रहा है। उसको अगर सांप काटता है किसी को उसके ऊपर दया नहीं आता है। हमें सांप से, पाप से दूर रहना है, दूर भागना है। जब पाप के अवसर है, पाप करने का या मेरे बातचीत जिसके साथ मेरा, आ, फ्रेंडशिप है वो पाप का कारण बन रहा है, उस फ्रेंडशिप को वहां खत्म करो, ये बाइबल सिखाता है। सांप के सामने की तरह पाप से दूर रहना। यदि कोई नाग को देख करके, कोई सांप को देख करके, कोई कोबरा को देख करके उसके पास नहीं जाएगा, उससे दूर भागेगा। उसी प्रकार पाप से, पाप के अवसर से, ऐसे व्यक्तियों से, ऐसे वस्तुओं से हमें दूर जाना है, तब हम पाप से बच जाएगा।
और वाक्य तीन में यही लिखा हुआ है, वो आपके आत्मा को नष्ट करेगा। देखो, शरीर पाप की ओर लेकर के जाता है, आत्मा नष्ट हो रहा है। इसलिए इनके दोनों में टग ऑफ वार चलता है, विरोधी है एक दूसरे का। हम किसको जिताएँगे, किसको सुनेंगे? शरीर को सुनेगा या आत्मा को सुनेगा? बाइबल इसलिए बार बार बोल करके दे रहा है, आत्मा के अनुसार जीवन जियो। आत्मिक जीवन जीने के लिए अपने को प्रभु को अर्पित करो, तब हम पाप से दूर भाग सकता है। हमारे सामने अनेकों पाप के लिए चुनौती आएगा, चैलेंज आएगा, हमें उससे दूर भागने की जरूरत है। ये एकदम नहीं होता है, बचपन से हमें इसको सीखने की जरूरत है, हमें कुछ निर्णय करने की जरूरत है। मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैं गंदी बातें नहीं करूँगा, गलत दोस्तों के साथ नहीं जानूँगा, गंदी फिल्म नहीं देखूँगा, गंदी फोटो, गंदी विचार नहीं रखूँगा। इस प्रकार का अनेकों निर्णय हमें धीरे धीरे करने की जरूरत है। मुझे याद आ रहा है, मेरे युवावस्था में मेरे स्पिरिचुअल फादर से मैंने एक सवाल किया था, एक संत बनने का तरीका बता करके दे दो। उस पुरोहित ने मुझे एक सवाल किया, आपको घर से लेटर आते हैं? मैंने बोला हाँ। उस जमाने में कोई मोबाइल नहीं होता, फोन नहीं होता, केवल लेटर लिखा जाता है। तो हर सप्ताह घर को लेटर लिखना, घर से लेटर आना, ये सिलसिला जारी रहता है। तो पुरोहित ने पूछा, घर से लेटर आते हैं? मैंने बोला हाँ। क्या करते हैं? मैंने बोला तुरंत खोल करके पढ़ते हैं। तो पुरोहित ने मुझे एक तरीका बता कर दिया, जब लेटर आता है उसको फोल्ड करके अपने पॉकेट में रखना, कहीं और नहीं, अपने पॉकेट में रखना और बोलना मैं अभी ये नहीं पढ़ूँगा। जनरली हम लोगों का जो लेटर्स पोस्टमैन लेके आते हैं दोपहर के समय, तो उस समय पर वो लेटर लेकर के अपने पॉकेट में डाल करके बोलना है, शाम तक मैं इसको नहीं पढ़ूँगा, रात को पढ़ूँगा करके। तो लास्ट में सफर होने के बाद जो पढ़ाई वगैरह का जो समय है, उस समय पर फिर से निर्णय करना, आज मैं इसे पढ़ूँगा नहीं, कल पढ़ूँगा। और उनका कहना है वो लेटर आपके पॉकेट में रखना, ताकि बार बार आपको वो याद दिलाएगा, लेटर खोलो, लेटर खोलो, लेटर खोलो। लेकिन आप बार बार उससे कहना है मैं अभी नहीं खोलूँगा, शाम को, आज नहीं खोलूँगा, कल। इस प्रकार अपने मन को अपने वश में रखने का आप प्रयत्न करो। आपका शरीर पाप के लिए जाएगा, आपका मन आपको लेकर के जाना है।
आपका मन में वो इच्छा आता है। तो यदि आप अपने मन को अपने वश में रखना शुरू करेगा, आप अपने शरीर को अपने वश में रखेगा, अपनी इच्छाओं को आप अपने वश में रख सकता है। तब से मैंने ऐसी छोटी छोटी बातों को दृढ़ निश्चय करते हुए सीखना शुरू किया, कुछ निर्णय करना शुरू किया। दारू नहीं पीऊंगा, बीड़ी सिगरेट नहीं पीऊंगा, तंबाकू नहीं खाऊंगा, झूठ नहीं बोलूंगा, गाली नहीं दूंगा। इस इस प्रकार का एक एक निर्णय समय समय पर धीरे धीरे करता गया। एक मनुष्य को पवित्र रहने के लिए ऐसा निर्णय की जरूरत है। हमारे मन के इच्छा के अनुसार, आत्मा की इच्छा के अनुसार यदि हम चलोगे, वो आत्मा हमें पवित्रता की ओर लेके जाएगा, प्रभु के साथ हम हमें रखेगा। यदि हम अपने शरीर की वासनाओं में और मन की इच्छा के अनुसार चलना शुरू करेंगे, हम जरूर पाप में फंसते जाएंगे। जो व्यक्ति बार बार पाप करता है वो अपनी आत्मा को नहीं सुनता, बल्कि अपने मन की इच्छा के अनुसार, अपने शरीर की इच्छा के अनुसार चलने वाला है। हमें आत्मिक बनना है। आत्मिक व्यक्ति वो है ईश्वर की इच्छा के अनुसार चलता है। ईश्वर की इच्छा के अनुसार जब हम चलेगा, हम पाप से दूर भागेगा, शैतान से दूर भागेगा, और ईश्वर हमारे पवित्रता को चाहते हैं। थेसलोनिकियों का पहला पत्र अध्याय चार वाक्य तीन में लिखा है, ईश्वर की इच्छा है कि आप पवित्र बने। इब्रानियों का पत्र अध्याय बारह वाक्य चौदह में लिखा है, इससे बगैर कोई ईश्वर का दर्शन नहीं कर सकता, इसलिए पवित्रता की साधना करो। अपने शरीर के विशुद्धि, पवित्रता, आप उसकी साधना करो। आप 99% पाप से भी आप दूर रह रहे हैं। आपको यही निर्णय करना है, मेरे शरीर को, ईश्वर के इस मंदिर को अशुद्ध करने वाली कोई भी चीज, कोई भी काम, कोई भी विचार, चिंता, बातचीत मैं नहीं करूंगा। एक निर्णय करना है, तब हम पाप से दूर रह सकता है। आइए हम बार बार पाप में गिरने से हमारी आत्मा की इच्छा के अनुसार, जैसे संत पौलुस ने कहा, आत्मा की इच्छा के अनुसार, आत्मा की प्रेरणा के अनुसार यदि जीवन जियोगे तो आप अपने शरीर को अपने वश में रखते हुए आपको जीवन मिलेगा। उस जीवन के लिए हम प्रयत्न करें, पाप से दूर रहने का निर्णय करें। तो आज हम लोगों ने मनन चिंतन किया, पाप हमारे अंदर वो झुकाव, जन्म विशुद्धि के अभाव में पाप की ओर हमारे एक झुकाव, संसार की ओर एक झुकाव हर मनुष्य में रहता है। जब हम अपने उन झुकावों को प्रभु को अर्पित करते हैं, हमारी आत्मा जो चाहता है उस आत्मा के अनुसार जीना शुरू करेंगे, तब हम पाप से दूर रह पाएगा। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु।